नमस्कार किसान भाइयों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel के अंदर। आप देख रहे हैं SKN Agro News, मेरा नाम है संजय। तो आज मैं आपको किसान भाई से मिलाऊंगा जहां पर इन्होंने ऊटी फर्स्ट का लहसुन लगाया है और उसकी सारी जानकारी इनसे लेंगे। सर नमस्कार,
नमस्कार।
पहले अपना परिचय दीजिए सर।
लक्ष्मीलाल धाकड़।
जी लक्ष्मीलाल जी, आपने कितने दिन पहले लहसुन की बुआई की थी?
तीन महीने पहले।
तीन महीने पहले। और ये देखिए इनका लहसुन का पौधा आप देख सकते हैं, इसके अंदर जो कंद होता है लहसुन का वो काफ़ी बड़ा हो चुका है। कितने दिन बाद इसकी हार्वेस्टिंग कर लेंगे?
एक महीने के अंदर अंदर।
एक महीने के अंदर।
हाँ।
और इसको कैसे लगाया सर, उसके बारे में थोड़ी जानकारी दीजिए।
इसको ये मजदूर ने चौपा एक एक करके गली।
अच्छा, एक एक कुल्ली लगाई।
हाँ।
और वो लाइनें किससे बनाई?
लाइनें तो ये तो मजदूर सी लगाई।
अच्छा, मजदूर से।
हाँ।
तो बीज कितने रुपए किलो खरीदा आपने?
बीज तो चौबीस हज़ार क्विंटल का।
अच्छा, पर क्विंटल का चौबीस हज़ार।
हाँ।
और कितनी लागत आ गई?
इसमें लागत तो है ना कि भाई बीज बीज का तो हो गया पचास हज़ार रुपये, आठ हज़ार चौपाई का, और डी उसमें डी एक
जी सर। जी सर। और क्या खर्चा हुआ इसके अंदर और बताइए।
खाद बीज
एक खाद का कट्टा डीएपी, चार कट्टा यूरिया।
अच्छा, और इसके बारे में और क्या क्या इसमें बीमारी आई वो भी बताइए।
भी इसमें कोई बीमारी नहीं आई, कोई दवाई नहीं छांटी, नहीं किया।
अच्छा, बिल्कुल भी दवा इस्तेमाल नहीं किया। और इसके अंदर जो खरपतवार होते हैं, जो घास फूस होती हैं, वो मजदूर से खुदवाया या इसके अंदर दवा का इस्तेमाल?
हाँ, मजदूर से मजदूर से
मजदूर से खुदवाया। तो इस समय कितने एरिया के अंदर फसल है आपकी?
एक बीघा।
एक बीघा।
हाँ।
तो अब कितने दिन बाद ये पक्के तैयार हो जाएगी?
एक महीने के अंदर तैयार हो जाएगी ये।
और अभी क्या रेट चल रही है फसल की?
अभी पंद्रह हज़ार चल रही है
मार्केट में पंद्रह हज़ार रुपये बिक रहा है लहसुन। तो आपने किसी से ट्राई किया कि भाई इस फसल का कितना दे रहे हैं अभी पैसे?
अभी तो वो तो खड़ी फसल के पैसे डेढ़ लाख रुपए बता रहा है,
खड़ी फसल के डेढ़ लाख
अच्छा, और आपका मांग क्या है?
और मैंने मैंने सवा दो लाख रुपए मांगा है।
सवा दो लाख रुपए एक बीघे के। तो किसान भाइयों, अगर कोई खड़ी फसल खरीदना चाहता है तो वीडियो के नीचे कमेंट करके इनसे बातचीत कर सकते हैं। तो सर इसके बारे में और क्या किसानों को आप बताएंगे कि क्या किसकी खेती फ़ायदे की है, घाटे की है?
भाव रहे तो
ये तो <laughs> भाई भाव जो मंडी में ठीक मिल जाएगा तो ठीक है, फ़ायदे का है, बाकी नुकसान भी है।
अच्छा, फ़ायदे का है।
ये
आप कितने साल से खेती कर रहे हैं?
ये तो हम तो कर रहे हैं ना, दस साल से कर रहे हैं।
दस साल से। तो आपको पिछले साल कितना मुनाफा हुआ या घाटा हुआ?
पिछले साल तो मुनाफा नहीं हुआ, घाटा ही हुआ था, पहले ही बेच दिया था, भाव फिर बाद में बढ़ा।
अच्छा अच्छा, घाटा हुआ था। इस साल फिर लगाया आपने?
हाँ, तीन साल से भाव नहीं मिल रहे हमारे को।
अच्छा, इस साल उम्मीद है भाव मिलने की?
हाँ, इस साल तो उम्मीद है।
तो इस साल कितना फ़ायदा हो सकता है एक बीघे के अंदर?
एक बीघे के अंदर देख लो ना, ढाई लाख का लहसुन तो होना चाहिए ना।
अच्छा, एवरेज हो जाएगा।
एक लाख का खर्चा हो गया।
हाँ, एक लाख का खर्चा है तो ढाई लाख का माल हो जाएगा, ये भाव टके रहे तो।
अच्छा, यही बात दस बारह हज़ार मिलता रहा तो हो जाएगा।
हाँ हाँ, दस बारह हज़ार।
तो अनुमानित आप बता सकते हैं कि एक बीघे के अंदर कितना उत्पादन हो जाता है लहसुन, कितना कुंटल निकल जाता है आपके हिसाब से?
एक बीघा में करीब करीब ये ऊटी फर्स्ट लहसुन निकलेगा सत्ताईस क्विंटल।
सत्ताईस कुंटल।
हाँ।
और देसी कितना निकलता है?
देसी तो कम निकल रहा है, बीस, अठारह बीस, अठारह बीस।
बीस। अच्छा, सत्ताईस कुंटल एक बीघे के अंदर से लहसुन निकल जाए और बारह हज़ार दस हज़ार भी मान ले तो दो लाख सत्तर हज़ार का लहसुन है, तो फायदे का है।
हाँ हाँ।
तो इसको हार्वेस्टिंग कैसे करेंगे सर? उसकी
इसके मजदूर से उगलाना पड़ेगा ये।
एक एक, जैसे आपने ये लहसुन को एक एक उखाड़ के फिर इसकी कटाई करनी है, तो गीला माल ही लेके जाओगे मंडी में या सूखा भी?
हाँ, ऐसे ऐसे। हाँ। नहीं, थोड़ा सुखाना पड़ेगा।
अच्छा, दो तीन दिन सुखाना होगा।
हाँ।
तो इसके बारे में और किसानों को क्या सलाह देंगे कि भाई ये खेती करनी चाहिए किसानों को, नहीं करनी चाहिए?
बिल्कुल करनी चाहिए।
तो बीज के बारे में थोड़ा बताइए, बीज महंगा बहुत खरीदा आपने इस साल।
इस साल तो महंगा बीज ही महंगा था, इसीलिए महंगा खरीदा।
अच्छा, तो मान लो जो किसान नहीं खरीद सकते उनके लिए क्या कहेंगे आप?
यार वो तो खरीदना तो पड़ता है, भाव तो वही है कि मैं हमारे
अपना घर का भेज के
मान लो इतना महंगा लहसुन खरीद लें पच्चीस हज़ार का, और जो खर्चा लगाए किसान भाई उतना उसको नहीं मिला तो फिर तो
नहीं भी मिले मिले तो मिले, नहीं भी मिले, ये तो
खेती में तो
अच्छा, ये तो किस्मत है उनका है।
दोनों बात है, उनका किस्मत है भाई।
तो उसको
हम तो तीन साल से लगा रहे हैं, कभी फ़ायदा है कभी नुकसान है, तो पड़ रहा है तो पड़ रहा है, क्या करें।
किसी साल मिल जाता है
आपको घाटा भी हुआ।
हाँ
किसी साल नहीं मिलता है तो।
अच्छा, ये हर साल फिक्स नहीं रहता है, कभी मिलता है कभी नहीं मिलता है।
हाँ। अब गए गए साल गए साल बीज का पाँच हज़ार रुपये भाव था
हाँ हर साल बरोबर लगाना चाहिए।
अच्छा
और तीन हज़ार बत्तीस सौ बिका, पाँच हज़ार तक बिका फिर लास्ट में।
जी,
पर यह कि ज़्यादा टाइम तक रुकता नहीं है, महीना दो महीना रुकता था।
हर साल जो किसान दो बीघे का बाता है उसको दो बीघे ही बोना चाहिए। किसी साल भाव बढ़ जाए तो ज़्यादा नहीं बोना चाहिए, क्योंकि इसमें खर्चा बहुत ज़्यादा लगता है, बीज बहुत महंगा आता है।
हाँ,
अच्छा
रेगुलर बोना चाहिए जितना बो रहे हैं।
जी, किसान को हर साल एक बीघा दो बीघा लगाना चाहिए उस।
महंगा सस्ता हो तो भी लगाना चाहिए।
अच्छा, क्या पता किस साल फायदा हो जाए नुकसान हो।
हाँ, फ़ायदा भी हो सकता है।
दो साल का घाटा इस साल निकल जाएगा अभी, अच्छा भाव रहा तो।
अच्छा, तो सर आपका क्या इरादा है, खड़ी फसल बेचोगे या इसको मंडी में लेके जाओगे?
देखो जैसा मिल जाएगा भाव वैसा है, खड़ी फसल वाला आ जाएंगे तो खड़ी फसल दे देंगे।
तो खड़ी फसल को कौन खरीदते हैं ये जो?
वो आरती है, ये बहुत सारे है, कुंजड़ा है, ये सब खरीदते हैं।
अच्छा, वो डायरेक्ट यहाँ खेत पे आके
हाँ, खेत पे आके उकाल के ले जाते, माल देख लेते हैं कि भाई अच्छा पक गया।
आपको डायरेक्ट पैसा देते थे बीघे के हिसाब से।
हाँ हाँ।
तो किसान को खड़ी फसल बेचने में फ़ायदा है या मंडी के अंदर बेचने में फ़ायदा है?
देखो अभी ये तो कोई नहीं कह सकता है,
तो इसके भाव के ऊपर।
जी
ये तो अभी ठीक है, हम अपना दो लाख सवा दो लाख रुपए हम मांग रहे हैं, और दो लाख तक आ जाए तो दे देंगे, और नहीं तो फिर तो मंडी के भाव भी बेचना है, मंडी में बेचना है।
अच्छा, और नहीं मिले तो उसको तो मंडी में पूरा जो फसल है एक साथ उखाड़ के ले जाओगे या थोड़ा थोड़ा करके?
हाँ, एक एक साथ।
पूरे एक ही बीघा एक ही साथ उखाड़ के ले जाओगे?
हाँ,
तो मंडी में ले जाने पर आपको कैसा, मतलब उसके भाव में बढ़ोतरी हो जाए, मतलब आप एक साथ दे दो तो बाद में बढ़ जाए?
तो एक साथ तो भाव देख के ही बात करेंगे ना, उससे तो मतलब क्या आज ठीक भाव है बारह हज़ार है, पंद्रह हज़ार है, उसी टाइम भर भर लेंगे अपना घर का।
अच्छा, उसी दिन भर के लेके जाना होता है, पहले मंडी से कांटेक्ट करना पड़ता है।
हाँ हाँ, पहले मंडी से कांटेक्ट कर लेंगे, उसके बाद।
हम्म तो सर इसके अंदर और बताइए आप, कि जैसे बहुत सारी बीमारी आती है, लहसुन के नीचे पीलापन आ जाता है, फंगस लग जाते हैं या ऊपर, तो आपने ऐसा क्या किया कि आपके लहसुन में बिल्कुल ही दवाओं का इस्तेमाल नहीं किया और बीमारी नहीं आई, ऐसा क्या किया?
वो तो वो तो उसमें तो है, आ जाते हैं वो दवाई भी।
जैविक खाद
जैविक खाद लगाया इसमें तो।
अच्छा, जैविक खाद जो
हाँ
रोड़ी का।
अपने गाय भैंस का जो गोबर होता है, कंपोस्ट, वो डाला।
गाय हाँ वो डाला है, फिर बाद में और कोई प्रॉब्लम नहीं आया।
हम्म। और इसका जो बीज को उपचार करके लगाया या सीधे ही लगा दिया?
उपचार करके लगाया।
उपचार करके, उससे भी फायदा हुआ कि फंगस नहीं आया?
हाँ उससे भी फ़ायदा हुआ, फंगस वंगस नहीं आती है उससे।
जी, और आप किसान भाइयों के लिए इस ऊटी लहसुन के बारे में कुछ जानकारी देना चाहे और ऐसी महत्वपूर्ण बात जो किसान भाई नहीं जानते हैं तो उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे आप? आपको काफ़ी साल हो गए लहसुन की खेती करते हुए, तो उनके बारे में थोड़ा बताइए।
देसी में तो ज़्यादा पैदावार होएगा ना।
तो देसी लगाना चाहिए या ऊटी फर्स्ट लहसुन लगाना चाहिए उसके बाद?
ऊटी फर्स्ट तो इसलिए कि भाई ये पैदा ज़्यादा होता है, ये इसमें कि रोग मतलब बीमारी बहुत कम आती है।
अच्छा। जी सर।
और ये क्या देसी में तो चाहे बीमारी आती है जो लहसुन सूख जाता है उग के फिर बाद में, और ये जो माल नहीं, ये उग के ख़राब नहीं होता है।
जी। अच्छा,
साइज़ बड़ी होती है,
साइज़ भी बड़ी होती है, उत्पादन भी ज़्यादा होता है,
और उत्पादन भी ज़्यादा होता है।
भाव ज़्यादा रहते हैं।
भाव उससे देसी से भी ज़्यादा है इसका।
तो सर ये जो लहसुन है, मान लो पहले लगाते हैं इसको, अपन दूसरे लहसुन लगाते हैं उससे पहले लगाना होता है डेढ़ महीने पहले।
वो तो कोई बात नहीं है, आपके खेत खाली हो तो पहले लगा दो तो जल्दी आ जाएगा, और फिर बाद में लगाओगे तो थोड़ा लेट आएगा, उसमें कोई फ़र्क नहीं है।
अच्छा, तो मेरी बात जैसे कि जिसने पहले लगाया उसको ज़्यादा दाम मिलते हैं कि और लेट में लगाया उसको ज़्यादा दाम?
देखो ये तो कोई नहीं कह सकता है, जल्दी जल लगाने वाले का अभी भाव चल रहा है पंद्रह हज़ार रुपये, फिर बाद में दस भी रह जाए, जल्दी खेत खाली हो जाए तो जल्दी लगाने में फ़ायदा है, इसीलिए।
जी। अच्छा। जी सर, इनका कहना है कि भाई जो जितना जल्दी लगाएगा उतना अच्छा भाव मिलेगा और लेट लगाएगा तो सारे किसान मंडी के अंदर माल लेके आएंगे तो डाउन हो जाएगा भाव।
अब ये इसीलिए कि वो अभी देसी लगाया हमने, वो दो महीने एक महीना लेट लगाया, ये एक महीना पहले लगा दिया, ये पहले बिक जाएगी, ये अठारह मतलब अट्ठाईस दिन के अंदर कंप्लीट हो जाएगा ये।
जी, तो ये पहले बिक जाएगा।
अट्ठाईस एक महीने।
तो सर बहुत सारे किसान क्या इसके ऊपर लियोसिन का इस्तेमाल करते हैं, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, लहसुन का उपचार तो करते हैं, पर हम अपन तो नहीं किया आज तक, कभी भी नहीं किया।
अच्छा, पहले कभी भी नहीं किया। तो सर ने बहुत अच्छी जानकारी दी ऊटी फर्स्ट लहसुन के अंदर। और इनका जो एक बीघे का लहसुन है, अगर आप में से कोई इच्छुक है इसको खड़ी फसल को खरीदना, तो क्या भाव में आप बेच देंगे सर उनको?
सवा दो में भेज देंगे।
सवा दो लाख में इनको एक बीघे का लहसुन ये बेच देंगे अगर आप इनसे कांटेक्ट करें। सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद चैनल में जानकारी देने के लिए और किसान भाइयों के लिए काफ़ी अच्छी जानकारी दी। लक्ष्मी लाल जी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलिए ऐसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।
जय।